डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो 22 मई 2023 से 28 मई 2023 तक के साप्ताहिक राशिफल के बारे में है। कैसा रहेगा आने वाला हफ्ता मेष से लेकर MEEN के लिए? जो मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा कैसे कैसे पूरे हफ्ते में राशि परिवर्तन करते हैं, किस भाव में आपके लिए जाते हैं, किन ग्रहों के साथ योग बनाते हैं, क्या युति होती है, क्या क्या फल उसका हो सकता है, इन सभी चीज़ों पर आधारित मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है। मेरे हिसाब से अगर आप अपनी लग्न राशि से देखेंगे तो बहुत बेटर रिजल्ट मिलेंगे। जिनको लग्न नहीं पता या वो चंद्र राशि से ही ऑब्जर्व करना चाहते हैं वो भी गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं, लेकिन लग्न हमेशा आपको रिलेटेबल रिजल्ट देगा। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण साप्ताहिक राशिफल का मेष के साथ। चंद्रमा 22 तारीख को आपके तीसरे स्थान में रहेंगे और 24 मई सुबह के करीबन 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का तीसरे स्थान में आना अच्छा होता है। यहाँ पे शुक्र के साथ युति भी होगी उनकी। शुक्र धनस्थान के स्वामी है, चंद्रमा आपके लिए केंद्र के स्वामी, चौथे घर के स्वामी है। तो ये साफ बता रहा है कि हफ्ते की शुरुआत में अपने प्रयास से धन अर्जित कर सकते हैं, अपने प्रयास से कोई ना कोई इच्छा पूर्ति कर सकते हैं और हफ्ते की शुरुआत आपके लिए काफ़ी सकारात्मक अवश्य दिख रही है। थोड़ा सा ध्यान ये देना है कि चंद्रमा पाप कर्तरी योग में होंगे तो अपने कम्युनिकेशन पर ध्यान देना है, अपने ओवर एक्साइटमेंट पे आपको ध्यान देना है। चंद्रमा लग्न के स्वामी यानी कि मंगल जो कि नीच के हैं उनसे बारहवें में होंगे तो अपनी मानसिक सेहत पर आपको अवश्य ध्यान देना है। ज़्यादा किसी पर भरोसा मत कीजिएगा, कोई मीठी मीठी बातें ज़्यादा करता है तो उनसे तो पूरा दूर आपको रहना है। नवामसा कुंडली बता रही है खर्चे बहुत होंगे। दशांशा के हिसाब से corporate sector, import export, IT based कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, थोड़ा अपने पार्टनर को और समझने का प्रयास करना पड़ेगा इस समय में। वैवाहिक जीवन सेंसिटिव समय है, इमोशनल समय है, कुछ भी ऐसी बात मत कीजिएगा जो गलत डायरेक्शन में चीज़ों को ले जाए। सेहत, रक्त विकार तंग करेंगे, स्लीप डिसऑर्डर्स और दांतों की कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ समय है, बस स्टेबिलिटी रखिएगा, ऐसा नहीं कि दो घंटे पढ़े फिर दो दिन नहीं पढ़े पूरे। तो ये जो हफ्ते के शुरुआती दो सवा दो दिन है इसमें कंसिस्टेंसी रखिएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका ग्यारहवां स्थान अत्यंत बली है।
तो ठीक है, हफ्ते का जो शुरुआती भाग है कुछ ना कुछ प्राप्त आपको अवश्य करवा कर जाएगा। 24 मई सुबह के 9 बजे के आसपास चंद्रमा आपके चौथे घर में आ जाएंगे कर्क में, और 26 मई रात के करीबन 9 बजे तक उनका गोचर, अ, यहीं पर रहेगा, यानी कि आपके चौथे स्थान में कर्क में। अ, स्वराशि है, उनकी अपनी राशि है चंद्रमा की, तो अच्छा है। यहाँ पे चंद्रमंगल योग भी बनेगा, ये भी पैसे के लिए अच्छा है, लेकिन कारको भावनाशय दोष तो लगता ही है <clears throat> और मंगल नीच के भी हैं। मानसिक सेहत का ध्यान दीजिएगा। घर में लड़ाई हो सकती है, घर में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, कला कलेश हो सकते हैं, घर में गुस्सा आपकी तरफ से ज़्यादा दिख रहा है, तो कुछ भी ऐसा मत कीजिएगा जो आपको पता है कि हाँ बहस में कन्वर्ट हो सकता है। घर वालों से आराम से बात कीजिएगा और अपनी मानसिक सेहत का तो आपको इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। बहुत इम्पल्सिव हो जाएंगे, अचानक से कोई निर्णय ले लेंगे और उसका नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में पड़ सकता है। अब प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाहते थे तो उसके संबंध में समय अच्छा है। जहाँ तक नवामसा कुंडली की बात है, इमोशनल बहुत रहेंगे, आप अपने इमोशन समझा नहीं पाएंगे इस टाइम पे किसी को, वो प्रॉब्लम ज़्यादा है। दशांशा के हिसाब से बाहर से संबंधित कार्य करते हैं, फाइनेंस का काम है, मार्केटिंग का कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, पुरानी चीज़ों पर मत जाइएगा, बल्कि ये समय है जब अपने पार्टनर के साथ आपको अच्छे मोमेंट्स बिताने हैं। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे भी यही कहूँगा कि छोटी-छोटी चीज़ों में नुक्स मत निकालिएगा अपने लाइफ पार्टनर के, दिक्कत बढ़ेगी। सेहत के हिसाब से आंखों की प्रॉब्लम, हार्मोनल डिसऑर्डर्स, किडनी की प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है। अ, बस एक चीज़ कहूँगा कि अपनी संगत पर ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा आपको ये ध्यान देना है कि किन लोगों के साथ समय बिता रहे हैं और ज़्यादा मत सोचिएगा। सर्वाष्टक में आपका, अ, धन स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, धन के हिसाब से तो समय अच्छा ही दिख रहा है। 26 मई, अ, रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके, अ, पंचम भाव में, सिंह में, और सप्ताहांत तक वहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पंचम में आना अच्छा ही होता है। केंद्र के स्वामी त्रिकोण में आ रहे हैं, ये राजयोग भी है, लक्ष्मी योग भी है। और चंद्रमा का अपने आप यहाँ पे आना साफ बताता है कि व्यक्ति बहुत क्रिएटिव रहेगा, बहुत थॉटफुल रहेगा। थोड़ी सी प्रॉब्लम यह है कि शनि की दृष्टि विषयोग बना देती है, लेकिन अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि भी है तो ऑलमोस्ट वो जो शनि महाराज का प्रभाव है उसको नलीफाई कर देते हैं। पूरा तो प्रभाव कभी भी किसी का खत्म नहीं होता, फिर भी बृहस्पति क्योंकि लग्न में है तो प्रभाव उनका अच्छा इस समय आपके जीवन में है। शनि क्योंकि लाभ स्थान में बैठकर देख रहे हैं तो आपकी इच्छाएं गलत स्वरूप से बढ़ सकती हैं और उसके कारण दिक्कत हो सकती है। नवामसा थोड़ा लो फील करेंगे, कभी-कभी अपने बारे में, अ, ग्लानि से भर जाएंगे, गिल्ट फीलिंग थोड़ी ज़्यादा दिख रही है इस टाइम पे। जहाँ तक, अ, दशांशा की बात है, अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं या अगर आप टूरिज्म सेक्टर में हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, अम, अगर बहुत लंबे अरसे से मन में कोई बात चल रही थी तो उसको इस टाइम पे डिस्कस कर लीजिएगा अपने पार्टनर से। वैवाहिक जीवन ठीक है, आगे के बारे में सोचिए, प्लानिंग करिए अपने लाइफ पार्टनर के साथ बैठ के। जहाँ तक सेहत की बात है, स्लीप डिसऑर्डर्स और रक्त विकार तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, अपने इमोशंस पर काबू रखना है, इमोशंस बहुत भागेंगे इधर उधर। सर्वाष्टक में फिर से 11वां स्थान बली है। धन के हिसाब से कुछ बहुत नया और सकारात्मक हो सकता है। उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है और हनुमान जी को चार सरसों के तेल के दिए अर्पण करना है। वृषभ, आपके लिए 22 मई को चंद्रमा आपके धन स्थान में रहेंगे, दूसरे स्थान में Mithun Rashi में, और 24 मई सुबह के करीबन 9 बजे तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अपने आप ही धन स्थान में आना एक अच्छा योग होता है, एक धन आगमन का सूचक होता है। और यहाँ पे तो वो खुद लग्न के स्वामी यानी कि शुक्र के साथ होंगे और शुक्र अपने आप में एक धन के कारक हैं, अपने आप में सौभाग्य के कारक हैं, अपने आप में लग्जूरियस चीज़ों के कारक हैं, भोग के कारक हैं। उनके साथ चंद्रमा का आना यानी कि हफ्ते की शुरुआत आपकी अच्छी हो रही है। कुछ इच्छाएं पूरी हो सकती हैं, कुछ पैसा आ सकता है, इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस खुल सकते हैं आपके लिए। और इसके साथ ही अगर आप वाणी से संबंधित कुछ कार्य करते हैं जहाँ पे आपको बोलना होता है, वाणी का उपयोग होता है, तो इस समय आपका बहुत अच्छा और बहुत प्रोडक्टिव जाएगा। आ, क्योंकि चंद्रमा आपके लिए खुद तीसरे घर के स्वामी है तो अपने एफर्ट से पैसा कमा पाएंगे। नवामसा कुंडली बता रही है कि आ, यात्रा के आपके योग बन सकते हैं। दशांशा के हिसाब से मार्केटिंग, रियल एस्टेट आदि से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, समय तो ठीक ठाक सा है, ईगो क्लैशेस लेकिन हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम ज़्यादा यहाँ पे नहीं दिख रही, एक कनेक्शन बहुत अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, इन्फेक्शंस तंग कर सकते हैं, स्लीप डिसऑर्डर्स और पैरों की कोई प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स, हार्ड वर्क कीजिएगा, ये समय हार्ड वर्क का है। इस समय पे किया गया कार्य आपको आगे चलकर मदद देगा। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान बली है, कार्य क्षेत्र में कुछ अचानक से प्रोडक्टिव हो सकता है, अच्छा हो सकता है। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे तीसरे स्थान में, कर्क में, और 26 मई रात के करीबन 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पे रहेगा। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना वैसे तो अच्छा ही होता है। यहाँ पर क्योंकि चंद्रमा खुद तीसरे घर के स्वामी है और मंगल के साथ उनकी युति हो रही है, ये साफ बता रहा है कि आपके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। चंद्रमंगल योग भी बन रहा है और अपने आप में वो धन कमाने के लिए अच्छा होता है। कुछ स्किल बेस्ड कार्य करते हैं तो आपके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। लग्न के स्वामी शुक्र से भी दूसरे में है, ये भी एक अच्छी चीज़ है। फाइनेंशियली ये समय आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। नवामसा के हिसाब से शुक्र, नवामसा के हिसाब से अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे या फिर इन्वेस्टमेंट कहीं पे करना चाह रहे थे तो उसके लिए जो समय है हफ्ते के बीच का बहुत अच्छा है। दशांशा के हिसाब से यदि आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं, टेक्निकल कुछ कार्य है आपका, तो आपके लिए समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ, अपने संबंध पर थोड़ा काम कीजिएगा, अपने कम्युनिकेशन पर थोड़ा काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन इस टाइम पे अच्छा नहीं दिख रहा, अचानक से बदलाव आ सकते हैं जो तंग करेंगे। सेहत के हिसाब से डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स और आंखों की प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए समय वैसे तो ठीक है, बस थोड़ा सा मन भ्रमित रहेगा, अदरवाइज अच्छा समय है। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थान ही अत्यंत बली है तो ठीक है, एक कॉन्फिडेंस अवश्य आपका इस समय पर रहेगा। 26 मई रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके चौथे स्थान में Singh Rashi में और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का चौथे घर में आना कारको भावनाशय दोष लगाता है, तो ये समय इमोशनली थोड़ा सेंसिटिव जा सकता है। शनि की दृष्टि भी रहेगी और विषयोग भी बनेगा, ये भी थोड़ा प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि भी है और बृहस्पति की दृष्टि है तो वो चीज़ों को थोड़ा संभाल अवश्य लेंगे और बृहस्पति लाभ स्थान के भी स्वामी हैं, तो कुछ लाभकारी समाचार आ सकते हैं, आइडियाज़ आ सकते हैं। पर शनि की दृष्टि का थोड़ा सा ध्यान रखना है, पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखना है। नवामसा के हिसाब से धन कहीं ना कहीं से आ सकता है, धन अर्जित करने के लिए समय अच्छा है। दशांशा, अगर आप बैंकिंग से जुड़ा, इन्वेस्टमेंट से जुड़ा, फाइनेंस से जुड़ा, सॉफ्टवेयर से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा सीरियस कम रहिएगा, चीज़ों को लाइट रखेगा, माहौल अच्छा रखिएगा। वैवाहिक जीवन, कुछ क्रिएटिविटी, कुछ नयापन लाने का इस समय आवश्यकता लगेगी, स्टेगनेशन दिख रहा है बहुत। सेहत के हिसाब से ब्लड डिसऑर्डर्स अभी भी दिख रहे हैं और इन्फेक्शन अभी भी दिख रहा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ समय है, रिटेंशन अच्छी रहेगी, बुद्धिमत्ता का उपयोग कर पाएंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान फिर से अत्यंत बली है। यह हफ्ता कार्य क्षेत्र में कुछ बहुत महत्वपूर्ण आपको देकर जा सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा, दुर्गा चालीसा दो दो बार पाठ करना। मिथुन जेमिनाई, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को लग्न में ही रहेंगे, पहले स्थान में ही रहेंगे और 24 मई सुबह के करीबन 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का लग्न में होना वैसे तो ठीक होता है, आपके लिए धनस्थान के स्वामी हैं, अच्छा है, और शुक्र के साथ बैठेंगे ये भी अच्छा है। शुक्र अपने आप में एक धन के कारक होते हैं, ऐशो आराम के कारक होते हैं। आ, कुछ ना कुछ शुक्र के साथ जब भी चंद्रमा की होती है होती है तो इच्छा पूरी होती है। तो ऐसा लग रहा है कि हफ्ते की शुरुआत में ही कोई प्रमुख इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। क्योंकि शुक्र पंचम भाव के भी स्वामी हैं और शुक्र कहीं ना कहीं हमारे मानसिकता के कारक हैं, तो बहुत क्रिएटिव भी आप रहेंगे हफ्ते के शुरुआत में। क्योंकि लग्न के स्वामी बुध, उनसे भी शुक्र तीसरे स्थान में बैठे हैं, यानी कि आपका जीवन आगे बढ़ेगा, अपने प्रयासों में आपकी कोई कमी नहीं आएगी और कुछ बाधाएं भी हफ्ते के शुरुआत में दूर होती हुई दिख रही हैं। नवामसा के हिसाब से जो लोग विदेश जाना चाहते थे, समय अच्छा है उनके लिए। दशामसा के हिसाब से अगर आप विदेश से संबंधित, बैंक से संबंधित, कम्युनिकेशन से संबंधित कुछ भी कार्य करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ी अनिश्चितता दिख रही है इस टाइम पे, सरलता रखिएगा। वैवाहिक जीवन थोड़ा आराम से बात कीजिएगा अपने लाइफ पार्टनर से, गुस्सा मत दिखाइएगा। सेहत के हिसाब से नसों की प्रॉब्लम, स्किन डिसऑर्डर्स, पेट की प्रॉब्लम। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक ठाक सा समय है, बस ध्यान गलत जगहों पे ना जाए। एक स्टूडेंट हैं आप तो उन्हीं चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान लगाइएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान बली है, ये एक अच्छी चीज़ है। भाग्य का साथ हफ्ते की शुरुआत में मिलेगा। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके धन स्थान में, अपनी ही राशि में, kark Rashi में, और 26 मई रात के करीबन 9 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का धन स्थान में आना अच्छा होता है, धन आगमन का सूचक होता है। और यहाँ पे तो स्वराशि में आ रहे हैं और ऊपर से चंद्रमंगल योग बना रहे हैं, लग्न के स्वामी से भी चौथे घर में है, तो ये समय बहुत अच्छा है। घर में पैसा आएगा, कोई प्रॉपर्टी आप खरीदना चाह रहे थे, प्रॉपर्टी के संबंध में कुछ कार्य अटक रहा था वो पूर्ण हो सकता है। तो सकारात्मकता लेके आता हुआ ये समय आपके लिए अवश्य दिख रहा है। जहाँ तक नवामसा की बात है, थोड़ा सा अपने घर के माहौल को ठीक रखेगा, भले पैसा आ जाए लेकिन ऐसा लग रहा है ईगो क्लैशेस हो सकते हैं। दशांशा के हिसाब से यदि आप गवर्नमेंट सेक्टर में है, एग्रीकल्चर से जुड़ा, सॉफ्टवेयर से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, विश्वास बढ़ाना पड़ेगा। ये समय है जब ट्रस्ट इश्यूज हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं दिख रहा, लड़ाई झगड़े होते हुए दिख रहे हैं, एग्रेशन ज़्यादा दिख, दिख रहा है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग, हृदय संबंधित रोग। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा समय है, रिटेंशन बहुत अच्छा रहेगा, चीज़ों को बहुत आराम से समझ पाएंगे। शुभ समय है। सर्वाष्टक आपका बारहवां स्थान बली है, सेहत का ध्यान दीजिएगा, खर्चे बढ़ेंगे। 26 मई रात के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके तीसरे भाव में, सिंह में, और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे स्थान में आना बहुत अच्छा होता है। साहस बढ़ेगा, जीवन आगे बढ़ेगा, यात्रा के योग बन सकते हैं। लग्न के स्वामी बुध से भी पंचम में है, त्रिकोण में है, यानी कि कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण हो सकता है। तो ये समय अच्छा है। बृहस्पति की दृष्टि भी है और शनि की दृष्टि भी है। शनि की दृष्टि विषयोग बनाएगी, कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिएगा, लेकिन कोई इच्छा पूरी होती हुई दिख रही है। शनि क्योंकि भाग्यस्थान के भी स्वामी है तो यहाँ से भी एक शुभता दिख रही है। नवामसा के हिसाब से अपने इनकम के सोर्सेज को बढ़ाने का प्रयास कीजिएगा, इस समय उसके लिए अच्छा है। अगर आप अपना पैसा बढ़ाना चाहते थे, उसके थॉट्स, उसके आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे। जहाँ तक दशांशा कुंडली की बात है, अगर आप अपना ही कोई कार्य करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, समय बहुत अच्छा रहेगा। लव लाइफ थोड़ा एनालाइज कीजिएगा, प्रॉब्लम्स कहाँ आ रही है। वैवाहिक जीवन कंटेंटमेंट नहीं रख पाए, प्रॉब्लम होगी। सेहत के हिसाब से नसों की प्रॉब्लम और E N T, ear nose throat, इनसे संबंधित कोई प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स बहुत शुभ समय है। जो स्टूडेंट्स मेहनत से पढ़ रहे थे, पूरा प्रयासों से पढ़ रहे थे, कोई शॉर्टकट्स नहीं ले रहे थे, ये समय कुछ अच्छा देकर जाएगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान फिर से अत्यंत बली है, तो ठीक है, ये समय भी आपके लिए भाग्यकारी दिख रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी का दूध से अभिषेक करना है, गणेश मंदिर जाकर या शिव मंदिर जाकर, और गणेश जी को लड्डुओं का भोग लगाना है। जो नहीं जा सकते मंदिर, घर में रह के जितना हो सकता है कीजिएगा। कर्क कैंसर, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को रहेंगे आपके 12वें स्थान में, यानी कि मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का 12वें स्थान में आना बहुत अच्छा तो नहीं होता, और वैसे भी आपके लग्न के स्वामी हैं तो थोड़ी और प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं। सेहत का ध्यान दीजिएगा, मानसिक सेहत का ध्यान दीजिएगा और खर्चे भी थोड़े इस टाइम पे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। शुक्र क्योंकि बारहवें स्थान में है, शुक्र का अच्छा स्थान होता है बारहवां, फिर भी क्योंकि चंद्रमा लग्न के स्वामी होने के नाते बारहवें में है, यानी कि खर्चे बढ़ सकते हैं, कुछ धन का नुकसान भी हो सकता है। अपनी इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल कर कर आपको चलना है। नवामसा के हिसाब से आ, कोशिश कीजिएगा कि घर में माहौल अच्छा रहे। घर में थोड़ी सी आपकी बातों के कारण ही, आपके कुछ वाक्यों के कारण ही माहौल बिगड़ सकता है, तो कोशिश कीजिएगा ऐसा ना हो। दशांशा के हिसाब से अगर आप import export, consultation, human resource से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ ठीक ठाक से दिख रही है। आ, कोशिश कीजिएगा कि चीज़ों को सरल रखें और पैसों की बातचीत ज़्यादा ना हो। वैवाहिक जीवन भी अच्छा है। वैवाहिक जीवन आ, ऐसा लग रहा है कि एक प्रैक्टिकलिटी की तरफ, वास्तविकता की तरफ आप लोग वापस आते हुए दिख रहे हैं इस टाइम पे। जहाँ तक सेहत की बात है, लोअर बैक में दर्द रहेगा। स्टूडेंट्स, मन बहुत भ्रमित रहेगा, अपने मन पर कंट्रोल करने का प्रयास करना है। सर्वाष्टक में अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो ये अनिश्चितता तो दिखा ही रहा है हफ्ते की शुरुआत में। चौबीस मई सुबह के नौ बजे चंद्रमा लग्न में आ जाएंगे और स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी, क्योंकि बारहवें स्थान से निकल गए और वो छब्बीस मई रात के नौ बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना वैसे अच्छा ही होता है, लग्न के स्वामी है तो राजयोग बनेगा और चंद्र मंगल योग भी बन रहा है। मंगल आपके लिए एक तरह के योग कारक ग्रह भी हैं, तो उनका भी यहाँ पर बैठना अच्छा है। और चंद्र का जब उनके साथ योग हो गया, यानी कि योग कारक ग्रह को और सफलता मिल गई और प्रबलता मिल गई, तो अच्छा है आपके लिए। कुछ बिगड़े हुए काम बन सकते हैं। मंगल क्योंकि दसवें घर के भी स्वामी हैं और मंगल आपके लिए पंचम के स्वामी भी हैं। धन भी आता हुआ दिख रहा है, कार्य क्षेत्र में भी कुछ अच्छा आप कर सकते हैं और कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा। नवामसा के हिसाब से ओवर थिंकिंग दिख रही है। जहाँ तक दशांशा की बात है, अगर आप फाइनेंस सेक्टर, IT sector से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, आपको बस ये समझना है कि किसी की बातों में नहीं आना, किन्हीं और की बातों में आकर अपने रिलेशनशिप को ख़राब कर बैठेंगे। वैवाहिक जीवन, समय दीजिएगा, अपने लाइफ पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है। जहाँ तक आ, सेहत की बात है, आंखों की प्रॉब्लम, स्टूडेंट्स, बहुत शुभ समय है। संगत पर लेकिन ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है तो ठीक है, लाभ कहीं ना कहीं से अचानक से आ सकता है। चंद्रमंगल योग भी बन रहा है, लाभ स्थान भी बली है, यानी कि धन के लिए अच्छा समय है। छब्बीस मई सुबह, शाम के करीबन, रात के करीबन नौ बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके धन स्थान में, सिंह में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का धन स्थान में आना अच्छा होता है। विषयोग बनेगा क्योंकि शनि की दृष्टि है, लेकिन शनि अष्टम में बैठकर विपरीत राजयोग बनाकर देख रहे हैं, यानी कि अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है। वाणी पर नियंत्रण रखना पड़ेगा। बृहस्पति की दृष्टि भी है और बृहस्पति आपके लिए भाग्यस्थान के स्वामी है, तो भाग्य का साथ आपको अवश्य प्राप्त होगा। लेकिन यही बृहस्पति छठे घर के भी स्वामी है, कुछ चीज़ों के लिए स्ट्रगल आपको करना पड़ सकता है। नवामसा के हिसाब से धन का संचय कीजिएगा और इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस ढूंढिएगा। दशांशा के हिसाब से गवर्नमेंट सेक्टर में है, ट्रैवल इंडस्ट्री में है, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में है, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ओवर थिंकिंग से बचाना है आपको अपने आप को, वरना रिलेशनशिप पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। और वैवाहिक जीवन कोई बड़ा निर्णय अपने लाइफ पार्टनर से पूछे बिना बिल्कुल मत लीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, स्लीप डिसऑर्डर्स, आंखों की problem, skin disorders. Students students के लिए बहुत अच्छा समय, स्पेशली जो स्टूडेंट्स स्टडी बेस्ड कुछ रिसर्च बेस्ड कुछ स्टडीज़ करते हैं। सर्वाष्टक में आपका फिर से अष्टम स्थान अत्यंत बली है, अचानक से धन का लाभ होता हुआ दिख रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करके महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना। सिंह लियो, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को आपके लाभ स्थान में रहेंगे मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना बहुत अच्छा होता है आपके लिए। जब वो यहाँ पे रहेंगे तो उनकी शुक्र के साथ युति होगी और शुक्र दसवें घर के स्वामी हैं और इसके साथ ही शुक्र आपके लिए तीसरे घर के भी स्वामी हैं। तो ग्यारहवें घर में इन दोनों की युति साफ बता रहा है कि आपकी इच्छाएं पूरी होंगी, कुछ रुका हुआ कार्य पूरा होगा, धन के हिसाब से कुछ अच्छा हो सकता है, करियर के हिसाब से अच्छा हो सकता है, क्योंकि लाभ स्थान ही एक्टिवेट है। शुक्र के को आकर और लाभ स्थान को आकर चंद्रमा ने और एक्टिवेट कर दिया। क्योंकि चंद्रमा बारहवें घर के स्वामी है, अगर आप एमएनसी आदि में काम करते हैं या कोई जॉब ढूंढ रहे थे एमएनसी आदि में या विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे, अचानक से कुछ चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। जहाँ तक नवामसा की बात है, घर में थोड़ा टाइम दीजिएगा। अगर घर में कोई इश्यूज चल रहे हैं, सबके घर में इशू चलते हैं, कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो आप अगर प्रयास करेंगे चीज़ों को ठीक करने का तो चीज़ें ठीक हो सकती हैं। जहाँ तक दशांशा की बात है, कम्युनिकेशन बेस्ड या सेल से बेस्ड कुछ का जुड़ा कुछ काम करते हैं, मार्केटिंग या सेल से जुड़ा समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ के हिसाब से आगे के बारे में सोचने का समय है, फ्यूचर प्लानिंग का समय है। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक दिख रहा है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि डिसरिस्पेक्ट मत कीजिएगा अपने लाइफ पार्टनर की, कभी भी नहीं करना चाहिए, लेकिन ये टाइम वो है जब मजाक में भी आपने कुछ कहा वो भारी पड़ सकता है। आ, सेहत, जिनको डायबिटीज़ है दिक्कत बढ़ेगी, आंखों की प्रॉब्लम रहेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ समय है, कोई एग्जाम है आपका तो और भी अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक में आपका आ, सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, कई चीज़ों को पूर्ण करने का ये समय है। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके बारहवें स्थान में kark Rashi में, और 26 मई रात के 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का बारहवें स्थान में आना वैसे तो अच्छा नहीं होता, लेकिन यहाँ पे अपनी ही राशि में तो विपरीत राजयोग बनाएंगे और चंद्र मंगल योग भी बना रहे हैं। बाहर के स्थान में यानी कि विदेश के स्थान में है, बारहवें घर में एमएनसी में काम करते हैं, बाहर से संबंधित बिजनेस है आपका, बाहर से संबंधित कुछ भी काम है, अचानक से आपको लाभ हो सकता है। चंद्र मंगल युति अपने आप में पैसे के लिए बहुत अच्छी होती है। जहाँ तक नवामसा की बात है, ओवर थिंकिंग, दशांशा, अगर आप एडवर्टीजमेंट, मार्केटिंग, सॉफ्टवेयर फैशन, इनसे जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बहुत शुभ समय है। अगर प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको दूर करने के लिए शुभ समय है। इवन नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए भी शुभ समय है। वैवाहिक जीवन सब कुछ अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा समय है। हाँ, ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, डायबिटीज़ तंग करेगी, गले की प्रॉब्लम तंग करेगी, नसों की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ समय है। ये समय भी आपका बहुत अच्छा दिख रहा है। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान बली है। कार्य क्षेत्र में अचानक से कुछ अच्छा हो सकता है। 26 मई रात के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे लग्न में और सप्ताहांत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना वैसे तो ठीक होता है, लेकिन चंद्रमा बारहवें घर के स्वामी भी हैं, इसको भी नहीं भूल सकते, स्वामित्व नहीं भूल सकते चंद्रमा का। यहाँ पे विषयोग भी बनेगा और क्योंकि शनि विषयोग बनाते हैं और शनि वैसे ही आपके लिए लग्न के लिए बहुत अच्छा एक प्रभाव नहीं डालते, थोड़ा नेगेटिव थिंकिंग हो सकती है, नुकसान हो सकता है, यहाँ पर खर्चे बढ़ सकते हैं, कोई बुरी न्यूज़ भी आ सकती है। तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए बहुत अच्छा नहीं जा रहा। अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति भी देख रहे हैं लग्न को, तो बृहस्पति हमेशा क्या करते हैं, बृहस्पति हमेशा बचाते हैं, बृहस्पति हमेशा प्रोटेक्शन देते हैं। तो उतना नकारात्मक नहीं हो सकता जितना नहीं होगा जितना हो सकता था, लेकिन फिर भी थोड़ा ध्यान दें, किसी की बातों में ना आए और अपनी इमेज का ध्यान दें। नवामसा के हिसाब से थोड़ा धार्मिक रहेंगे, कुछ धार्मिक अनुष्ठान कराएंगे। अगर मन कर रहा था कुछ धार्मिक अनुष्ठान कराने का, ये समय उसके लिए अच्छा है। जहाँ तक दशांशा की बात है, अपने कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिएगा कार्यक्षेत्र में, बाकी सब कुछ अच्छा है। लव लाइफ के हिसाब से बहुत डोमिनेट करने का प्रयास करेंगे, प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिख रहा है, आ, समझ बढ़ेगी, एक दूसरे को लेकर अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। किसी चीज़ का दोनों ही वेट कर रहे थे मिलकर, वो चीज़ पूर्ण हो सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आ, मन बहुत विचलित रहेगा, अदरवाइज तो भाग्य साथ देगा। मन पर कंट्रोल कीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव फिर से अत्यंत बली है। जो लोग नया बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे थे उनके लिए हफ्ते का अंतिम भाग कुछ अच्छा लेकर आ सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको एक पात्र में जल लेना है, उस जल में आपको थोड़ा सा चंदन का पाउडर और कुछ अक्षत यानी कि चावल डालने हैं और इस जल को आपको सूर्य महाराज को अर्पण करना है। जब अर्पण कर रहे होंगे तो ओम आदित्याय नमः मंत्र का आपको जाप करना है। कन्या वर्गो, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को रहेंगे आपके दसवें स्थान में यानी कि टेंथ हाउस में, मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का दसवें स्थान में आना वैसे अच्छा होता है, लाभ स्थान के स्वामी है, दसवें स्थान में यानी कि कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा हो सकता है। शुक्र के साथ भी उनकी युति है और शुक्र आपके लिए धन स्थान के स्वामी है, शुक्र आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी है। अपने आप में वो कर्म धर्माधिपति योग बनाकर बैठे हैं। तो ये साफ बता रहा है कि ये समय आपके लिए अच्छा है। कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा हो सकता है, कार्य क्षेत्र में इंक्रीमेंट्स, एक्स्ट्रा इनकम, इन सब की संभावना बन सकती है। कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिल सकता है, तो अच्छा रहेगा आपके लिए यहाँ पे। और वैसे भी क्योंकि चंद्रमा लाभ स्थान के ही स्वामी और केंद्र में आ रहे हैं, यानी कि जीवन आगे बढ़ेगा। जीवन की जो कमियां थी, जो कुछ टाइम से चल रही थी, वो पूर्ण हो सकती हैं। जहाँ तक नवामसा की बात है, अगर आप विदेश जाने का प्रयास कर रहे थे, समय अच्छा है, यात्रा के योग आपके बन सकते हैं अचानक से।
दशांशा के हिसाब से सॉफ्टवेयर या फिर टेक्निकल कोई आपका फील्ड है तो समय अच्छा है। लव लाइफ यहाँ पे थोड़ा एग्रेशन दिख रहा है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन, कभी-कभी किसी बहस को हार कर भी व्यक्ति रिलेशनशिप में जीत जाता है। ये वो समय दिख रहा है जब आप शायद बहस करेंगे और जीत जाए, लेकिन उसका एक इम्पैक्ट पड़ सकता है मैरिड लाइफ पर, तो ज़्यादा बहस मत कीजिएगा। अगर आप सही भी हों, लॉजिकली भी सही हों, कभी-कभी वैवाहिक जीवन में या संबंधों में संबंधों में ज़्यादा लॉजिक का नहीं, इमोशंस का उपयोग करना चाहिए। इस बात का ध्यान रखिएगा इस टाइम पे। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों की प्रॉब्लम, दांतों की प्रॉब्लम, स्टूडेंट्स बहुत शुभ समय है, अत्यधिक शुभ समय है आपका, भाग्य साथ देगा। सर्वाष्टक आपका छठा स्थान बली है, थोड़ा गुस्सा अवश्य रहेगा, फ्रस्ट्रेशन थोड़ी बढ़ती जाएगी। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके लाभ स्थान में, अपनी ही राशि में, kark Rashi में, और 26 मई रात के करीबन 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का भाग्य स्थान, सॉरी लाभ स्थान में आना अच्छा ही होता है, अपनी राशि में है तो और स्ट्रांग हो गए, और चंद्रमंगल योग भी बन रहा है। पैसा कमाने के लिए तो ये बहुत सर्वोत्तम समय है। चंद्रमंगल योग अपने आप में अचानक से धन देता है, अचानक से आइडियाज़ देता है, रुकावटें दूर करता है। और यहाँ पे तो लाभ स्थान के चंद्रमा हो गए, लाभ तो आपको अवश्य प्राप्त होगा। करियर हो, बिजनेस हो, हर जगह से लाभ प्राप्त होता हुआ आपको दिख ही रहा है, क्योंकि मंगल खुद आठवें घर के स्वामी हैं, अकस्मात धन लाभ के योग बनाते हैं, तो शुभ समय है, लाभ उठाइएगा। नवामसा, एग्रेशन बहुत रहेगा, अचानक से अपनों पर ही वो गुस्सा निकलेगा। जहाँ तक दशांशा की बात है, मीडिया से जुड़ा, सॉफ्टवेयर से जुड़ा या गवर्नमेंट से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं आप, लाभ होगा। लव लाइफ, ईगो क्लैशेस बहुत दिख रहे हैं। वैवाहिक जीवन, कुछ ऐसे तथ्य सामने आएंगे, कुछ ऐसी बातें सामने आएंगी जो आपको अनकंफर्टेबल कर सकती हैं। कुछ आपने ही छुपा के रखा था या आपके लाइफ पार्टनर की कुछ छुपी हुई बात है, तो थोड़ा अनकंफर्टेबल करने वाला समय अवश्य होगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आँखों की प्रॉब्लम और गले की प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है। कोई आपको स्किन डिसऑर्डर ऑलरेडी है उसकी भी दिक्कत बढ़ेगी, हार्मोनल डिसऑर्डर्स भी तंग करेंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है आपका, बहुत अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो हफ्ते के मध्य भाग में भाग्य का साथ तो अवश्य प्राप्त होगा। 26 मई रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके 12वें स्थान में, यानी कि सिंह में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का 12वें घर में आना वैसे तो अच्छा नहीं होता, व्यक्ति मानसिक तौर से थोड़ा पीड़ित रहता है, परेशान रहता है। अच्छी चीज़ है कि शनि और बृहस्पति दोनों की ही दृष्टि रहेगी, तो थोड़ा एक्टिव आप अवश्य रहेंगे, लेकिन व्यर्थ की चिंताएं भी थोड़ी बढ़ सकती हैं। शनि विपरीत राजयोग बनाकर देख रहे हैं देख रहे हैं तो ये एक अच्छी चीज़ रहेगी। मैं आपसे ये कहूँगा कि हफ्ते के अंत में कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, और मानसिक सेहत जब लगता है कि कोई प्रॉब्लम आ रही है, उसमें कोई दिक्कत परेशानी आ रही है, तो उसका ध्यान दीजिएगा। नवामसा के हिसाब से गुस्सा अभी भी दिख रहा है। दशांशा, कम्युनिकेशन, IT और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, सौम्यता से बात कीजिएगा। कुछ भी आपने मजाक में भी कुछ गुस्से में कह दिया या ऐसे ही कुछ कह दिया, प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन, ज़्यादा सोचिएगा मत, ज़्यादा ओवर थिंकिंग मत कीजिएगा। जो प्रॉब्लम है ही नहीं उसको भी बना सकते हैं प्रॉब्लम, हाइपोथेटिकल सिचुएशंस क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं इस टाइम पे। जहाँ तक सेहत की बात है, डायबिटीज़ है, बहुत दिक्कत होगी, दांतों की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए समय तो देखिए ठीक है, लेकिन अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा और कॉन्फिडेंस थोड़ा सा अचानक से कम हो जाएगा। कुछ ऐसा हो सकता है उसके लिए, या फिर वैसे भी समय ही ऐसा दिख रहा है ज्योतिष के अनुसार, कॉन्फिडेंस कम रहेगा। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है। पैसा किसी को उधार बिल्कुल मत दीजिएगा। उपाय यह है कि आपको गणेश जी को खीर का भोग लगाना है और ओम एक दंताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना। तुला लिब्रा, आपके लिए 22 मई को चंद्रमा आपके भाग्य स्थान में होंगे, यानी कि नाइन्थ हाउस में, मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का नवम स्थान में आना अच्छा ही होता है और आपके लिए तो केंद्र के स्वामी है तो राजयोग भी बनेगा, लक्ष्मी योग भी बनेगा, कर्म धर्माधिपति योग भी बन रहा है। शुक्र के साथ बैठे हैं और शुक्र खुद लग्न के स्वामी है तो ये अपने आप में एक राजयोग बन रहा है। तो हफ्ते का शुरुआती समय बहुत अच्छा है। करियर हो, बिजनेस हो, कुछ भी आपको प्राप्त करना है, भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। इस समय का उपयोग कीजिएगा, शुभ समय है। लग्न के स्वामी के साथ बैठना भी, और वो भी भाग्य स्थान में, यानी कि एक सकारात्मकता के साथ हफ्ते की शुरुआत होती हुई दिख रही है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि एग्रेशन पर कंट्रोल पाना है और अच्छा समय आते ही देख, अच्छा समय आता हुआ देखते हुए कुछ ज़्यादा अपने इच्छाओं को मत बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक दशांशा की बात है, फाइनेंस से जुड़ा या कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, थोड़ा क्रिएटिविटी लानी पड़ेगी, कुछ बदलाव लाने पड़ेंगे। वैवाहिक जीवन, थोड़ा कंटेंटमेंट रखिएगा, ऐसा नहीं कि इधर उधर देख रहे हैं, आप दूसरों के मैरिड लाइफ से अपनी लाइफ को कंपेयर करें, कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। जहाँ तक सेहत की बात है, किडनी की प्रॉब्लम ऑलरेडी है तो दिक्कत देगी, और हार्मोनल डिसऑर्डर्स। स्टूडेंट्स जो विदेश जाना चाहते थे, ये समय अच्छा है। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है। थिंकिंग पर थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके 10वें स्थान में kark Rashi में, और 26 मई रात के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का 10वें स्थान में आना बहुत अच्छा होता है। स्वराशि के होंगे, ये भी स्ट्रॉन्ग चंद्रमा है। चंद्र मंगल योग बनेगा, ये भी अच्छा है। मंगल आपके केंद्र के स्वामी है, ऑलरेडी राजयोग बनाकर बैठे हैं। मंगल आपके धनस्थान के स्वामी है, 10वें स्थान में बैठे हैं, और चंद्रमा यहाँ पे खुद 10वें स्थान के स्वामी है। करियर में, कार्य क्षेत्र में ये समय बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, कुछ अच्छा हो सकता है। नवामसा के हिसाब से घर में कलह कलेश दिख रहा है। दशांशा के हिसाब से अगर आप मार्केटिंग, सेल्स या गवर्नमेंट जॉब से गवर्नमेंट जॉब करते हैं, सरकारी से सरकारी कार्य कुछ करते हैं, तो आपके लिए समय अच्छा है। लव लाइफ थोड़ा डाउट दिख रहा है यहाँ पे, थोड़ा आपस में कन्फ्यूजन दिख रही है। वैवाहिक जीवन अकेलेपन का एहसास इस टाइम पे रहेगा। कोई बात नहीं, ज़्यादा इसको महत्व मत दीजिएगा, समय आगे बढ़ेगा, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। जहाँ तक सेहत की बात है, स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे और रक्त विकार तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, ये समय बहुत कन्फ्यूजन कन्फ्यूजन लेकर आने वाला है। छोटी छोटी चीज़ें आपको कन्फ्यूजन में डाल देंगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, थोड़ा सा अपने मन पर कंट्रोल कीजिएगा और पैसों पर भी थोड़ा नियंत्रण रखिएगा। 26 मई रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके लाभ स्थान में और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना बहुत शुभ होता है आपके लिए। दसवें घर के स्वामी यानी कि करियर में ही आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। पूरा हफ्ता ये करियर के लिए आपका अच्छा रहेगा। और क्योंकि चंद्रमा है लाभ स्थान में आ रहे हैं, कोई इच्छा पूरी हो सकती है। शनि की दृष्टि रहेगी पंचम से, विषयोग तो बनेगा लेकिन शनि योग कारक है। अपनी बुद्धिमत्ता का उपयोग करके अपनी प्रॉब्लम्स का सॉल्व कर सकते हैं। नेगेटिव थिंकिंग से थोड़ा बचिएगा। बृहस्पति की दृष्टि भी है, यानी कि कुछ ना कुछ तो आपको लाभकारी हफ्ते के अंत में प्राप्त होगा। नवामसा के हिसाब से ओवर थिंकिंग से दूर रहना है, नेगेटिव थिंकिंग से दूर रहना है। दशांशा के हिसाब से government sector, IT sector, manufacturing लाभ होगा। लव लाइफ, ज़्यादा अथॉरिटेटिव नहीं बनना और थोड़ा सा आपको सकारात्मकता लानी है रिलेशनशिप में। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, कुछ प्रॉब्लम चल रही थी उनका अंत हो सकता है। सेहत के हिसाब से गले की प्रॉब्लम और हार्मोनल डिसऑर्डर। स्टूडेंट्स, हफ्ते का अंत आपके लिए ठीक ठाक जाएगा। अपनी संगत पर ध्यान दीजिएगा। किसी ने बोला कि ये करना है तो एकदम कर मत लीजिएगा, पहले समझिएगा कि वो उस व्यक्ति का उसके पीछे औचित्य क्या है। तो अपनी संगत पर आपको बहुत ध्यान देना है। इन्फ्लुएंस ज़्यादा आराम से किसी से नहीं होना। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव फिर से अत्यंत बली है, तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए कुछ ना कुछ सकारात्मक लेकर आ सकता है। आ, पैसा बढ़ाने के आइडियाज़ आ सकते हैं। उपाय यह है कि लक्ष्मी जी की एक बार आरती करनी है और लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करके लक्ष्मी जी को खीर का भोग लगाना। वृश्चिक स्कॉर्पियो, आपके लिए चंद्रमा 22 तारीख को आपके अष्टम में रहेंगे, अष्टम स्थान में मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अष्टम में होना बहुत अच्छा तो नहीं होता आ, आपके लिए, क्योंकि वो भाग्य स्थान के स्वामी हैं, अष्टम में है तो हाँ थोड़ा सा भाग्य का भी साथ इस टाइम पे कम मिलेगा और अनिश्चितता जीवन में बढ़ ही जाती है। अच्छी चीज़ है कि शुक्र के साथ है और शुक्र के साथ चंद्रमा की युति पैसा अवश्य देता है और आठवां स्थान है तो अचानक से धन का लाभ हो सकता है, बिजनेस में पैसा बढ़ सकता है और शुक्र खुद विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं तो ये भी अच्छा है। मन अशांत रहेगा लेकिन धन के लिए समय अच्छा है। अचानक से जैसा मैंने कहा धन का लाभ हो सकता है। लग्न के स्वामी मंगल उनसे भी बारहवें में है तो मानसिक चिंताएं अवश्य बढ़ेंगी। नवामसा के हिसाब से इमोशनल बहुत रहेंगे, छोटी छोटी चीज़ें हर्ट कर जाएंगी। दशांशा मार्केटिंग, सेल्स, कम्युनिकेशन लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कुछ लड़ाई झगड़े हो गए थे रिसेंटली तो माफ़ कर कर आगे बढ़िएगा, कोई फ़ायदा नहीं है उन्हीं पर आप लड़ते झगड़ते रहें। वैवाहिक जीवन अच्छा है, समय थोड़ा सोशल रहेगा, अपने लाइफ पार्टनर के साथ कहीं घूमने जाइएगा, डिनर पे जाइएगा, पार्टी में जाइएगा, कुछ भी अलग कीजिएगा जो आप दोनों को थोड़ा घर से बाहर लेके जाए, क्योंकि इस समय दिख रहा है कि एक दूसरे के साथ इतना समय व्यतीत कर लिया कि एक दूसरे से ही थोड़े से ऊब गए हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, हाई बीपी और एसिडिटी, स्टूडेंट्स कंफ्यूज बहुत रहेंगे और सेंसिटिव स्टूडेंट्स भी बहुत दिख रहे हैं, तो कभी-कभी ये समय आता है तो कंट्रोल करने का प्रयास कीजिएगा, कुछ सेंसिटिव निर्णय मत लीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, ये भी बता रहा है कि इमोशनली थोड़ा इम्बैलेंस आ सकता है। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके भाग्य स्थान में, kark Rashi में, और 26 मई रात के 9 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का भाग्य स्थान में आना बहुत अच्छा होता है और यहाँ पे अपनी ही राशि में आ रहे हैं। राजयोग है त्रिकोण के स्वामी त्रिकोण में, और इसके साथ ही वो लक्ष्मी योग भी बना रहे हैं, भाग्य योग भी बना रहे हैं और चंद्र मंगल योग भी बनेगा। और ये भी एक राजयोग है क्योंकि केंद्र के स्वामी का त्रिकोण से संगम त्रिकोण में बहुत शुभ समय है। हफ्ते के बीच का भाग्य भाग आपके लिए ये जो दो सवा दो दिन का समय है बहुत शुभ है। भाग्य साथ देगा, पैसा आ सकता है, रुके हुए काम बन सकते हैं और कुछ ऐसा काम जिसके बारे में आपने उम्मीद ही छोड़ दी थी वो भी आपका इस समय में पूर्ण हो सकता है। बहुत शुभ समय है। यात्रा के भी अचानक से योग बन सकते हैं, धार्मिक जगहों पर जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है। नवामसा के हिसाब से बहुत शुभ समय है। ये भी बता रहा है कि भाग्य साथ देगा। दशांशा, अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं या फिर कंप्यूटर से संबंधित कुछ आपका कार्य है, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे चीज़ें थोड़ी नेगेटिव दिख रही हैं, उदास रहेंगे आप, शायद चीज़ें आपके अनुसार इस समय नहीं जाएंगी। वैवाहिक जीवन, शॉर्टकट्स मत लीजिएगा, कमिटमेंट्स पूरी कीजिएगा वरना प्रॉब्लम होगी। सेहत, हाई बीपी, स्लीप डिसऑर्डर्स और पेट की प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स ओवर थिंकिंग से बचिएगा, अदरवाइज तो समय ठीक है। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है। बिजनेस जो लोग करते हैं या कुछ नया शुरुआत करना चाहते हैं, समय अच्छा। 26 मई आ, रात के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके 10वें स्थान में, Simha Rashi में, और सप्ताहांत तक यहीं बनेंगे। चंद्रमा का 10वें स्थान में आना बहुत अच्छा होता है। आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी है तो कर्म धर्माधिपति योग बनाएंगे, यानी कि हफ्ते का अंत करियर में कुछ अच्छा लेकर आ सकता है, क्योंकि लग्न के स्वामी से दूसरे में है, यानी कि धन बढ़ता हुआ दिख रहा है, वो करियर से हो, बिजनेस से हो या कुछ और काम से हो। शनि की दृष्टि विषयोग बनाएगी, कार्य क्षेत्र में थोड़ा उदास रह सकते हैं कभी कभी, ज़्यादा सेंसिटिव नहीं रहेगा। अगर कुछ कटाक्ष भरे शब्द कहता भी है तो ज़रूरी नहीं कि आप वैसा हो जाएंगे, आपने कुछ गलती कर दी है। कॉम्पिटिटिव लोग होते हैं, कभी कभी आपको आपका कॉन्फिडेंस डाउन करने के लिए कुछ लोग नेगेटिव कहते हैं। आपको बिल्कुल भी भयभीत नहीं होना, आपको आगे बढ़ना है। बृहस्पति की दृष्टि बनी रहेगी, ये भी अच्छी चीज़ है, यानी कि कार्य क्षेत्र में कुछ महत्वपूर्ण हफ्ते के अंत में हो सकता है। नवामसा के हिसाब से पैसा तो अवश्य आएगा, घर में खुशी आएंगी। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं आप, रिसर्च बेस्ड कुछ आपका काम है, इंश्योरेंस बेस्ड कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, एक सकारात्मक ऊर्जा जागृत होते हुए दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि चीज़ें नेगेटिव भी अगर चल रही थी तो इस टाइम पे चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं सकारात्मकता की तरफ। वैवाहिक जीवन, ये भी यहाँ पे भी यही कहूँगा, अगर बहुत लड़ाई झगड़े भी हो रहे थे, ये वो समय है जब चीज़ें ठीक हो सकती हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अगर आपका कोई सरकारी कार्य अटक रहा था वो पूर्ण हो सकता है। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है। वाहन खरीदने के लिए, प्रॉपर्टी खरीदने के लिए समय बहुत अच्छा दिख रहा है। आपके लिए उपाय है कि आपको हनुमान चालीसा का 4 बार पाठ करके बजरंग बली को घर में बने हलवे का भोग लगाना है। धनु सेजिटेरियस, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को आपके सप्तम स्थान में रहेंगे, यानी कि मिथुन में, और 24 मई सुबह के करीबन नौ बजे तक यहीं पे उनका प्रवास रहेगा। चंद्रमा का सप्तम में आना न्यूट्रल सा होता है आपके लिए, क्योंकि अष्टम के स्वामी है, इसलिए थोड़ा नेगेटिव प्रभाव दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे रहकर सीधा लग्न को देखेंगे। यहाँ पे युति उनकी शुक्र के साथ हो रही है और शुक्र लाभ स्थान के स्वामी हैं और शुक्र छठे के भी स्वामी हैं। तो मे भी पैसा बढ़ सकता है, मे भी कुछ अच्छा हो सकता है, लेकिन फ्रस्ट्रेशन और अनिश्चितता बहुत रहेगी, एंग्जाइटी बहुत रहेगी, चिंताएं बहुत घेरे रहेंगी। हो सकता है मैरिड लाइफ में कोई प्रॉब्लम आए इस टाइम पे, हो सकता है पब्लिक इमेज पर आपके कुछ प्रभाव पड़ सकता है, तो ध्यान दीजिएगा। नवामसा के हिसाब से ज़्यादा लोगों से बातचीत करने का मन नहीं करेगा आपका, आप थोड़ा सा अपने में रहेंगे और कभी-कभी ऐसा करना भी चाहिए। जहाँ तक दशांशा की बात है, सॉफ्टवेयर, कंसल्टेशन, ह्यूमन रिसोर्स लाभ होगा। Love life, peace of mind नहीं दिख रही इस टाइम पे। ऐसा लग रहा है कि कुछ छोटी-छोटी चीज़ें ऐसी बहुत सारी हैं जो मिलके इस टाइम पे तंग करेंगी। वैवाहिक जीवन डिटॉक्सीफाई करने का समय है, बहुत कुछ चल रहा है मन में, यहाँ पे खाली कर दीजिएगा मस्तिष्क को। ओवर थिंकिंग बहुत प्रॉब्लम देगी आपको मैरिड लाइफ में, एक्सपेक्टेशंस का बढ़ना प्रॉब्लम देगा। ये समय है जब चीज़ों को अपने मन से निकालना है, क्लटर को अपने मन से निकालना है और आगे बढ़ना है। अगर आप चाहते हैं वैवाहिक जीवन में शांति रहे तो चीज़ों को भूलना शुरू कर दीजिए, जो नकारात्मक चीज़ें हैं भूलना शुरू कर दीजिए। सेहत के हिसाब से पेट की प्रॉब्लम और इन्फेक्शंस तंग करेंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा समय है, बहुत अच्छा समय। कोई आपका एग्ज़ाम आदि है, बहुत शुभ समय है। सर्वाष्टक में आपका तीसरा स्थान अत्यंत बढ़िया। अचानक से यात्रा के योग बन सकते हैं। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके अष्टम भाव में और 26 मई रात के 9 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का अष्टम में आना बहुत अच्छा नहीं होता, लेकिन विपरीत राजयोग बनाएंगे, चंद्र मंगल योग बनाएंगे तो उतना बुरा नहीं होगा। विपरीत राजयोग बनाना यानी कि अपनी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन खुद निकालेंगे। चंद्रमा की बात करें तो मन में, मस्तिष्क में कुछ ऐसे आइडियाज़ आएंगे। और चंद्र मंगल योग अचानक से धन देता है। मंगल आपके लिए बारहवें घर के स्वामी है तो विपरीत राजयोग भी बनाकर बैठे हैं, तो ये समय आपके लिए अच्छा है। दो विपरीत राजयोग बनना आपके जीवन को कहीं ना कहीं मुश्किलों से निकालता हुआ दिख रहा है। कोई प्रॉब्लम भी आएगी इस टाइम पे, उसका सॉल्यूशन आप खुद ही निकाल लेंगे। तो अच्छा समय है, लेकिन मानसिक चिंताएं बढ़ेंगी। आ, पैसा कहीं लगाइएगा मत इस टाइम पे, पैसा किसी को दीजिएगा मत इस टाइम पे, मतलब कि कोई फाइनेंशियल निर्णय बड़ा आपको नहीं लेना। नवामसा के हिसाब से वो जो मैंने कहा था कि लोगों से डिस्टेंस मेंटेन करने का मन करेगा, वो तो अभी भी दिख रहा है। दशांशा के हिसाब से अगर आप आ, कुछ भी कंसल्टेशन बेस्ड या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम या फिर मीडिया से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि प्रॉब्लम्स आ रही हैं और उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जो लोग प्रॉब्लम्स को एक्सेप्ट ही नहीं करते, सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, उन्हीं के साथ ही रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आती हैं। वैवाहिक जीवन रेस्टलेस बहुत रहेंगे, उसके कारण थोड़ा नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। आ, सेहत, हार्मोनल डिसऑर्डर्स, पेट की प्रॉब्लम, स्टूडेंट्स समझ नहीं आएगा आपको इस टाइम पे हो क्या रहा है। ये थोड़ा सा समय आपको कंफ्यूज करने वाला है, कंफ्यूज करने वाला है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है तो फ्रस्ट्रेशन भी रहेगी। 26 मई रात के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके नवम भाव में, सिंह में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का नवम में आना वैसे अच्छा ही होता है। अष्टम के स्वामी भले ही हैं, लेकिन अपने आप में जब नवम में आते हैं तो भाग्य साथ देता है। लग्न के स्वामी बृहस्पति की दृष्टि भी है और शनि की दृष्टि भी, यानी कि भाग्य पूरा साथ देगा, लेकिन कुछ रिस्क मत लीजिएगा। भले ही भाग्य अच्छा है, रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि चंद्रमा अष्टम के भी स्वामी हैं। विषयोग बनेगा तो घर के बड़ों से लड़ाई झगड़ा हो सकता है। जहाँ तक नवामसा की बात है, ओवर थिंकिंग दिखा रही है, घर के बड़ों से यहाँ पे भी दिख रहा है कि थोड़ा बहस हो सकता है। दशांशा के हिसाब से एजुकेशन, पब्लिकेशन या धर्म से जुड़ा कुछ आपका कार्य है, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ठीक समय है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है, आ, लेकिन जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी और नसों की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स, बहुत शुभ समय है, बहुत लाभकारी समय है, भाग्यकारी समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका फिर से तीसरा स्थान अत्यंत बली है। साहस बढ़ता हुआ दिख रहा है हफ्ते के अंत में। उपाय यह है कि आपको बृहस्पति चालीसा और शिव चालीसा दोनों का तीन तीन बार पाठ करना। कैप्रिकॉन, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को आपके छठे स्थान में रहेंगे मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का छठे स्थान में आना थोड़ा फ्रस्ट्रेशन बढ़ाता है, चिंताएं बढ़ाता है। शुक्र के साथ यहाँ पे युति होगी और शुक्र क्योंकि दसवें घर के स्वामी हैं, तो हो सकता है कार्य क्षेत्र में थोड़ी उलझने आ जाए, कार्य क्षेत्र में कोई प्रॉब्लम आ जाए, कुछ गलतियाँ आपसे भी हो सकती हैं और थोड़े आर्ग्यूमेंट्स भी हो सकते हैं। लग्न के स्वामी शनि से भी क्योंकि पंचम में है, ओवर थिंकिंग थोड़ी सी दिख रही है, थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। नवामसा थोड़ा नेगेटिव फील करेंगे, लो फील करेंगे। दशांशा के हिसाब से कॉर्पोरेट सेक्टर, फाइनेंस सेक्टर लाभ होगा। लव लाइफ, कई ऐसी चीज़ें सामने आ सकती हैं जो अब तक छुपी हुई थी, तो थोड़ा अनिश्चितता दिख रही है, बहुत शुभ समय नहीं दिख रहा रिलेशनशिप के लिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे चीज़ें ठीक रहेंगी, आकर्षण रहेगा, इंटीमेसी रहेगी। सेहत के हिसाब से पेट की प्रॉब्लम, कफ रोग, चेस्ट के रोग, स्टूडेंट्स बहुत शुभ समय है, भाग्य पूरा साथ देगा। सर्वाष्टक धनस्थान वाली है, धन आ सकता है। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके आ, सप्तम भाव में और 26 मई रात के 9 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का सप्तम में आना वैसे अच्छा ही होता है, न्यूट्रल कहा जाता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे आपके लिए अपनी ही राशि में आ रहे हैं वो, तो आपके लिए अच्छा होता है। यहाँ पे वो राजयोग बनाएंगे और मंगल के साथ उनकी युति भी होगी, और मंगल भी क्योंकि एक केंद्र के स्वामी है और मंगल लाभ स्थान के भी स्वामी है, तो दोनों मिलकर चंद्रमंगल योग बनाएंगे और जब वो लग्न को देखेंगे यानी कि कहीं ना कहीं से लाभ हो सकता है। आप पब्लिक से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ मिलेगा, बिजनेस करते हैं लाभ मिलेगा। तो ये समय आपके लिए हफ्ते के शुरुआती भाग से बहुत अच्छा होगा, कॉन्फिडेंस भी वापस आएगा। लेकिन अब अगर आप जब घर से बाहर निकलते हैं तो थोड़ा अपने व्यवहार पर ध्यान दीजिएगा, कुछ ऐसी चीज़ें मत कर दीजिएगा जो आपके प्रकृति के विरुद्ध हो। जहाँ तक नवामसा की बात है, अपने रुके हुए कार्य पूर्ण करने पूर्ण करने के लिए बहुत अच्छा समय है, प्रयास करेंगे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दशांशा के हिसाब से अगर आप रिसर्च बेस या इंश्योरेंस बेस कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ अच्छा समय है, लेकिन ज़्यादा पैसों की बातचीत मत कीजिएगा, थोड़ा रोमांस आदि पर ध्यान दीजिएगा, इमोशंस भावनाओं पर ध्यान दीजिएगा। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है, लेकिन एटमॉस्फेयर को थोड़ा रिलैक्स रखिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट की प्रॉब्लम बनी रहेगी और जिनको डायबिटीज़ है दिक्कत बढ़ेगी। स्टूडेंट्स बहुत शुभ समय है, आपका कोई एग्जाम पड़ता है बहुत शुभ समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका आ, पंचम भाव अत्यंत बली है, ठीक है, कुछ आइडियाज़ भी अच्छे आएंगे जो आपको आगे लेकर जाएंगे। 26 मई रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे अष्टम में, यानी कि सिंह में, और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का अष्टम में आना बहुत अच्छा नहीं होता, अच्छा विषयोग भी बन जाएगा, तो ये अनिश्चितता और बढ़ाएगा। अब ये अच्छी चीज़ है कि शनि आपके खुद लग्न के स्वामी हैं, तो मानसिक अनिश्चितता दे सकते हैं, लेकिन अष्टम में क्योंकि चंद्रमा है तो अचानक से धन का लाभ भी दे सकते हैं, और बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी, ये भी कहीं ना कहीं आपके लिए एक अच्छी चीज़ है। अपने बस मानसिक सेहत पर ध्यान देना है और किसी पर विश्वास नहीं करना, बड़े निर्णय नहीं लेने। नवामसा के हिसाब से घर में थोड़े लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। दशांशा के हिसाब से यदि आप फाइनेंस बेस्ड कुछ कार्य करते हैं, मैनेजमेंट बेस्ड कुछ कार्य करते हैं या फिर एग्रीकल्चर बेस्ड कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ अच्छी दिख रही है, इवन नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है। वैवाहिक जीवन भी ठीक है, बैलेंस लाने की कोशिश कीजिएगा, कुछ भी अलग मत कीजिएगा। सेहत के हिसाब से कफ रोग बने रहेंगे, हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक है वैसे तो, आ, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने मन को गलत डायरेक्शन में रोमांस आदि की तरफ इस टाइम मत लेके जाइएगा। उपाय ये है कि आपको शनि चालीसा का दो बार पाठ करना है और हनुमान चालीसा का भी दो बार पाठ करना है। कुंभ एक्वेरियस, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को रहेंगे आपके पंचम भाव में मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का पंचम में रहना वैसे अच्छा ही होता है, छठे घर के स्वामी हैं तो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन अवश्य रहेगा, ओवर थिंकिंग भी हो सकती है, लेकिन शुक्र के साथ हैं, शुक्र योग कारक हैं, शुक्र आपके लिए भाग्यस्थान के स्वामी हैं, तो हफ्ते का शुरुआती भाग अच्छा ही दिख रहा है। लग्न के स्वामी से भी पंचम है तो ओवरऑल एक सकारात्मकता रहेगी, फ्रस्ट्रेशन से थोड़ा बचिएगा। नवामसा ईगो थोड़ा ज़्यादा रहेगा, उसके कारण बने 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 बनाए काम बिगड़ सकते हैं। दशांशा कम्युनिकेशन, रियल एस्टेट, मार्केटिंग लाभ होगा। लव लाइफ ठीक है समय, और थोड़ा समय दीजिएगा अपने पार्टनर को, टाइम अच्छा स्पेंड कीजिएगा। वैवाहिक जीवन बहुत शुभ समय दिख रहा है। अगर कुछ प्रॉब्लम चल रही थी उनका अंत हो सकता है। सेहत के हिसाब से डायबिटीज़ जिनको है दिक्कत बढ़ेगी, चेस्ट की प्रॉब्लम, कफ रोग तंग करेंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, रिटेंशन पावर बहुत अच्छी रहेगी, शुभ समय दिख रहा है। जो जॉब ढूंढ रहे थे स्टूडेंट्स उनके लिए भी अच्छा समय है। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थानीय अत्यंत बली है, तो ये समय एक सकारात्मकता लेकर आएगा। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके छठे स्थान में, कर्क में, और 26 मई रात के 9 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे स्थान में आना बहुत अच्छा तो नहीं होता, लेकिन विपरीत राजयोग बनाएंगे, चंद्र मंगल योग बनाएंगे। मंगल आपके खुद दसवें घर के स्वामी हैं, मंगल आपके तीसरे घर के स्वामी हैं, तो ठीक है छठे घर में आ रहे हैं, लेकिन उसका इतना नकारात्मक प्रभाव नहीं होगा, बल्कि आपके अंदर एक संकल्प शक्ति आ जाएगी, आपके अंदर एक जुझारूपन रहेगा। चंद्र मंगल योग छठे घर में बनना यानी कि रुका हुआ पैसा आ सकता है। किसी भी तरह से आप धन के संबंध में कुछ करेंगे लाभ होगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, घर में एटमॉस्फेयर थोड़ा बिगड़ सकता है और वो पैसों की बात को लेकर ही हो सकता है। दशांशा के हिसाब से marketing, media, social media, internet, computers, इनसे जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ में झगड़े होते हुए दिख रहे हैं, एग्रेशन रहेगा। वैवाहिक जीवन में समय ठीक है, लेकिन कम्युनिकेशन गैप हो सकते हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट की प्रॉब्लम रहेगी, पेट की प्रॉब्लम रहेगी। जिनको किडनी संबंधित कोई भी दिक्कत है इस टाइम पे वो प्रॉब्लम ज़्यादा तंग करेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, मेहनत कीजिएगा, इस समय मेहनत करने का, यहाँ पे मेहनत को अगर आपने इग्नोर किया तो आगे चलकर उसका नुकसान होगा। सर्वाष्टक में आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है। प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाहते थे तो समय अच्छा है। छब्बीस मई रात के करीबन नौ बजे चंद्रमा आ जाएंगे सप्तम में, Simha Rashi में, और सप्ताहांत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का सप्तम में आना न्यूट्रल होता है क्योंकि छठे घर के स्वामी हैं। लग्न को देखेंगे दोबारा फ्रस्ट्रेशन देंगे। शनि की दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर तो ये विषयोग बनेगा, लेकिन अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी और शनि भी आपके लग्न के स्वामी है, तो उतना नकारात्मक प्रभाव नहीं देंगे। अपनी इमेज को लेकर बहुत कॉन्शियस रहेगा। कुछ लोग जानबूझकर आपका नाम खराब करने का प्रयास कर सकते हैं। नवामसा के हिसाब से अगर आप कुछ प्रॉपर्टी खरीदना चाहते थे या अगर आप यात्रा पे जाना चाहते थे, उन दोनों ही चीज़ों के लिए समय अच्छा है, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। दशांशा, अगर आप फाइनेंस सेक्टर में है लाभ होगा। लव लाइफ, कुछ प्रॉब्लम है तो बातचीत कीजिएगा, उसको इग्नोर मत कीजिएगा। भले ही कोई टफ इशू हो, कोई ऐसी बात हो जो प्रॉब्लम क्रिएट और कर सकता है, एटलीस्ट वो बात आप करेंगे तो सॉल्यूशन तक तो पहुंच सकते हैं, वरना मन में ही बातें घूमती रहेंगी। वैवाहिक जीवन, झूठ मत बोलेगा, फेक कमिटमेंट्स बिल्कुल मत दीजिएगा इस टाइम पे। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट की प्रॉब्लम तंग करेगी, गले की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स, बहुत ज़्यादा शुभ समय है। ये समय वो है जब आपका भाग्य भी साथ देगा और कर्म भी साथ देगा। उपाय यह है कि आपको भैरव चालीसा, शनि चालीसा दो दो बार पाठ करना। आइसिस MEEN, आपके लिए चंद्रमा 22 मई को आपके चौथे स्थान में रहेंगे मिथुन में, और 24 मई सुबह के 9 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का चौथे स्थान में आना कारको भावनाशय दोष अवश्य लगाता है। मानसिक चिंताएं थोड़ी सी रह सकती हैं, इमोशनल सेहत थोड़ी बिगड़ सकती है। ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि अच्छी चीज़ है कि चंद्रमा आपके लिए पंचम के स्वामी भी हैं, तो चीज़ों को कंट्रोल में रखते हैं। लेकिन हाँ, कारको भावनाशय दोष का प्रभाव रहेगा। माता जी की सेहत भी थोड़ी बिगड़ सकती है, लेकिन शुक्र के साथ युति है तो लक्ष्मी योग भी बन रहा है, धन लक्ष्मी योग बन रहा है। शुक्र अष्टम के स्वामी अचानक से पैसा आ सकता है। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का कुछ प्रॉब्लम चल रहा था उसका सॉल्यूशन हो सकता है। तो ये समय आपके लिए वैसे तो ठीक ही रहेगा।
नवामसा के हिसाब से घर में थोड़ी चिंताएं बढ़ सकती हैं, व्यर्थ की चिंताएं, तो थोड़ा कंट्रोल करने का प्रयास कीजिएगा। दशांशा, गवर्नमेंट जॉब करते हैं, सरकारी कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ थोड़ा सा डिल्यूजन रहेगा, भ्रमित करने वाली चीज़ें होंगी, कोशिश कीजिएगा कि सरलता रखें। वैवाहिक जीवन ठीक दिख रहा है। अ, बस एक चीज़ कहूँगा कि जितना हो सके, अ, शुभता, जितना हो सके सकारात्मकता अपने दोनों के बीच में रखिएगा। कुछ भी नेगेटिव बात, कुछ भी सेंसिटिव बात मत टच कीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट की प्रॉब्लम, आंखों की प्रॉब्लम, स्टूडेंट्स बहुत शुभ समय है, भाग्य पूरा साथ देगा। ये समय जितना आपके महत्वपूर्ण कार्य है पूरा कर लीजिएगा, क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक में आपका, अ, बारहवां स्थान अत्यंत बली है, सेहत का ध्यान दीजिएगा, लेकिन अगर बाहर से संबंधित कुछ कार्य करते हैं बहुत लाभ होगा। 24 मई सुबह के 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके पंचम में और, अ, 26 मई रात के 9 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पंचम में आना अच्छा होता है, अपनी ही राशि में आ रहे तो राजयोग बनेगा, लक्ष्मी योग, धन योग, भाग्य योग सब कुछ बनेगा। और यहाँ पे मंगल के साथ भी है और मंगल के साथ चंद्रमंगल योग बनेगा। मंगल क्या है? आपके योग कारक ग्रह है, तो आपके लिए समय काफ़ी अच्छा रहेगा, काफ़ी आपके लिए समय काफ़ी शुभ रहेगा। कुछ रुका हुआ पैसा आ सकता है, पैसे कमाने के नए आइडियाज़ आ सकते हैं। मंगल क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी है, भाग्य भी साथ देगा। मंगल धनस्थान के स्वामी भी हैं, तो ये जो समय है हफ्ते के बीच का, ये भौतिक जीवन के लिए श्रेष्ठ रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, कुछ सरकारी कार्य अटक रहा था पूर्ण हो सकता है। दशांशा के हिसाब से यदि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट या बाहर से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ थोड़ा सा ऊर्जा मैच करनी पड़ेगी, इंटेंसिटी मैच करनी पड़ेगी, दोनों ही अलग डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हैं, इस पर काम कीजिएगा इस टाइम पे। वैवाहिक जीवन, अपने दोनों के बीच की बातें बिल्कुल शेयर मत कीजिएगा जो कि इस टाइम पे आप शेयर करते हुए दिख रहे हैं। जो भी आप दोनों के बीच में है वो आप दोनों के बीच में ही रहना चाहिए। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट की प्रॉब्लम, गले की प्रॉब्लम, इन्फेक्शंस। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, लेकिन इमोशनली, अ, डिस्ट्रैक्शन बहुत होगा। आप शायद घर में कुछ चल रहा हो जिसके कारण मन पढ़ाई पर नहीं लगेगा। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, यात्रा के योग बन सकते हैं, कुछ रुके हुए कार्य पूर्ण हो सकते हैं। 26 मई रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके छठे स्थान में सिंह में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे स्थान में आना, अ, प्रॉब्लमेटिक थोड़ा होता ही है। अ, अच्छी चीज़ है कि शनि की दृष्टि रहेगी और शनि विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं, और बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी, बृहस्पति और लग्न के स्वामी हैं। मानसिक चिंताएं घेरेंगी नो डाउट, लेकिन कुछ रुका हुआ पैसा, रुका हुआ कार्य, अटका हुआ कार्य लंबे अरसे से आपका इस समय पूरा हो सकता है, पूर्ण हो सकता है। नवामसा के हिसाब से, अ, धन आता हुआ दिख रहा है अचानक से, और घर में भी कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। दशांशा के हिसाब से अगर आप construction, अ, रियल एस्टेट, मैन्युफैक्चरिंग इन इंडस्ट्री से लाभ होगा। लव लाइफ अच्छा समय है, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा समय है, कुछ प्रॉब्लम चल रही थी अंत होगा और अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। सेहत के हिसाब से गले की प्रॉब्लम पूरे हफ्ते बनी रहेगी और चेस्ट की प्रॉब्लम तंग करेगी और हड्डियों की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, जो स्टूडेंट्स विदेश जाना चाह रहे थे ये समय उनके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान फिर से अत्यंत बली है, थोड़ा खर्चा बढ़ेगा लेकिन सेहत का ध्यान दीजिएगा। खर्चा तो आप मैनेज कर लेंगे क्योंकि पैसा भी आता हुआ दिख रहा है, लेकिन सेहत का ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको बृहस्पति चालीसा, शिव चालीसा दोनों का तीन तीन बार पाठ करके महादेव को खीर का भोग लगाना है। तो ये था आने वाले हफ्ते का saptahik rashifal. चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।